Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन SSC CGL के एडमिट कार्ड के बारे में। तो दोस्तों फाइनली आपका SSC CGL की तरफ से जो आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड और आपका एप्लीकेशन स्टेटस है वो आपका जारी हो चुका है। तो किस तरह से अपना एडमिट कार्ड और अपना एप्लीकेशन स्टेटस आप चेकआउट कर सकते हैं, इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आपने भी 2022 में इसका ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किया है तो अपना जो एप्लीकेशन स्टेटस है आप किस तरह से चेकआउट कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। सो गाइस चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर अपना भी एप्लीकेशन स्टेटस आप चेकआउट करना चाहते हैं, अपना एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करना चाहते हैं, तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके जो भी आपका एप्लीकेशन स्टेटस है आप उसे चेकआउट कर पाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, आपको सबसे पहले एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा एडमिट कार्ड का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं उसके बाद आप नीचे आएंगे। नीचे आएंगे तो आपको मिल जाएगा जो भी आपका रीजन है उसका एड्रेस और आपका कॉन्टैक्ट नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही आपका यूआरएल आपको देखने को मिल जाएगा। आप जिस भी रीजन से बिलोंग करते हैं उसका यूआरएल आप देख सकते हैं। अभी तक आपका जो रीजन है वो आपका दोस्तों पाँच रीजन के ही आपका एप्लीकेशन स्टेटस और आपके एडमिट कार्ड जारी हो चुके हैं और बाकी के जो आपके एडमिट कार्ड और आपका एप्लीकेशन स्टेटस है वो अभी तक आपका पेंडिंग है। तो बाकी के जो रीजन है उसके भी एप्लीकेशन स्टेटस और आपके एडमिट कार्ड है वो भी आपके जारी हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप जिस भी रीजन से बिलोंग करते हैं उसी रीजन का आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस आप चेकआउट कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको जो भी रीजन दिखाई देता है आप उसी रीजन पर क्लिक करेंगे जिस रीजन से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा know your application status combined graduation level, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस है उसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर आपको फिल करना होगा या फिर आपका रोल नंबर आप फिलअप कर सकते हैं। फिलअप करने के बाद अगर आपके पास रोल नंबर नहीं है तो अपना जो भी नेम है वो आपको फिल करना होगा और फिल करने के बाद आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अपना मंथ आपको सेलेक्ट करना है और जो भी आपका ईयर है वो आपको सिलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद आप इस कैप्चा कोड को फिलअप करेंगे। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं दोस्तों आपके सामने जो भी आपका एप्लीकेशन स्टेटस होगा वो शो हो जाएगा, जिसे आप चेकआउट कर पाएंगे। इसी तरह से दोस्तों हम यहाँ पर कर्नाटक केरल का रीजन का हम चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं और जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपका जो भी एप्लीकेशन स्टेटस होगा आपके सामने यहाँ पर ओपन हो चुका है, जिस पर आपको क्लिक करना होगा। और जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं आप यहाँ पर देख पाएंगे combined graduation level examination 2022 tier first, उसका जो एप्लीकेशन स्टेटस है उसमें अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको फिल करना होगा और उसके बाद आपका डीओबी आपको सेलेक्ट करना होगा। और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर इस चेक बॉक्स पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको चेक एप्लीकेशन स्टेटस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हैं आपके सामने जो भी आपका एडमिट कार्ड होगा या फिर आपका जो भी एप्लीकेशन स्टेटस होगा वो शो हो जाएगा, जिसे आप चेकआउट कर पाएंगे। इसी तरह से आप नॉर्थ ईस्ट रीजन का, वेस्टर्न रीजन का और यहाँ पर दोस्तों आप नॉर्थ वेस्टर्न रीजन का भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं।
जिस भी रीजन से आप बिलोंग करते हैं, इसका मैं सीधा जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पर आप क्लिक करने के बाद जो भी आपका रीजन है उस पर आप पहुँच जाओगे। पहुँचने के बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा जो भी आपका एप्लीकेशन का स्टेटस है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर नीचे आना है और इसे आपको I agree करना है। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक करना होगा और क्लिक करते हैं तो उसके बाद जो भी आपका रोल नंबर या फिर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको फिल करना है। उसके बाद आपका मदर का नेम आपको फिल करना होगा और यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करने के बाद आपको मिल जाएगा सर्च स्टेटस का ऑप्शन, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं और आपका जो भी एप्लीकेशन है आप उसे चेक कर सकते हैं। अदरवाइज अपने नेम के अकॉर्डिंग भी अपना जो एप्लीकेशन स्टेटस है आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो ये दो ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नॉर्थ एंड वेस्टर्न रीजन के लिए आपका ये जो एप्लीकेशन स्टेटस है ये आपका जारी हो चुका है। सो गाइज, इस तरह से जो भी आपका रीजन है उसके अकॉर्डिंग अपना एप्लीकेशन स्टेटस आप डाउनलोड कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की कि किस तरह से यहाँ पर आप SSC CGL का जो एप्लीकेशन स्टेटस और आपका एडमिट कार्ड है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। सो गाइज, I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।